सारे दर्शकों ने मेरी राम राम। मैं प्रियंका कोहाड़ और इस समय हम मौजूद है भगवानपुरा गांव में, जो कि जींद जिले का गांव है और पंचायती चुनाव में लगातार आपको दिखा रहे हैं कि गांव में क्या क्या समस्या आ रही है। जो भावी सरपंच है भगवानपुरा से हमारे साथ है सोनू की धर्मपत्नी नीलम, तो उनसे बात करेंगे कि भगवानपुरा में क्या क्या समस्या आ रही है और किस प्रकार से समस्याओं का समाधान करेगी। राम राम जी।
राम राम जी।
आप भगवानपुरा में जो समस्याएं हैं तो किस क्या क्या समस्याएं सामने आ रही है?
देखो जी, समस्याएं तो बहुत हैं इसमें, ठीक है। पहले तो एजुकेशन की समस्या है, ठीक। हमारा स्कूल पाँचवीं क्लास तक का है। बच्चों को इतनी नॉलेज नहीं है अभी पाँच तक पढ़ के आगे दूसरे नेक्स्ट स्कूलों में जाना पड़ता है। साइकिलों पे जाते हैं, पैदल भी जाते हैं। माहौल देख लो आप आजकल का कितना ख़राब है, ठीक है।
हम्म बिल्कुल।
तो ज़्यादातर कोशिश यही रहेगी कि स्कूल आठ तक का हो, थोड़े बच्चे समझदार हो जाते हैं, पता चल जाता है भी हाँ ठीक है नहीं है कुछ, तो आठ तक का स्कूल हो, यही है। और दूसरी समस्या है प्लस टू के बाद अगर प्लस टू कर लेती हैं लड़कियां तो आगे एजुकेशन बीए वगैरह करती हैं, तो यहाँ से साधनों की समस्या, यहाँ जाने की आने की बहुत समस्या है।
अच्छा।
दो दो तीन तीन घंटे लड़कियाँ ऐसे ही खड़ी रहती हैं। तो अब ये समस्या है कि कोई रोडवेज़ बस वगैरह लगे, ऑटो वगैरह फिक्स लगे।
हाँ, लड़कियों के लिए व्हीकल का साधन हो।
हाँ जी, लड़कियों के लिए ये दिक्कत है। और तीसरी है ये सड़कों की, गलियों की, कितनी गंदगी रहती है फैली हुई।
बिल्कुल।
हाँ जी, तो यही रहेगी कि साफ़ सफाई हो चारों तरफ, बीमारी कम हो साफ़ सफाई से। और
और नीलम जी, जैसे यहाँ पे मतलब बच्चे खेलते हैं तो स्टेडियम वगैरह है?
स्टेडियम तो एक बच्चों ने खुद ही तैयार किया है स्कूल के पास, तो बच्चे बोल भी रहे थे अगर आप सरपंच बन गए तो हमारे लिए खेल का सामान लेके आना, ये फुटबॉल वगैरह और करना। तो यही रहेगी कि बच्चों के लिए ज़्यादातर किया जाए। हाँ जी।
अच्छा, एक नीलम जी, पता है हमने जैसे गांव में सर्वे किया तो पता चला जैसे जो शमशान घाट है उसकी भी चार दीवारें नहीं है।
हाँ जी, अब सम यहाँ पे है नहीं अब इतना।
शमशान घाट की भी चार दीवारें नहीं है, तो उसकी भी चार दीवारी करवाई जाएगी।
हाँ जी, चार दीवारी नहीं है। हाँ, चार दीवारी करवाई जाएगी। हाँ जी।
और देखो नीलम जी, देखो महिलाएं होती हैं जो हमारे गांव में अनपढ़ भी होती है, पढ़ी लिखी भी होती है, एक सिलाई सेंटर जो गवर्नमेंट की तरफ से आते हैं तो वे कुछ कर सके।
हाँ जी। हाँ, सिलाई सेंटर में मैंने भी खुद अब आए थे यहाँ पे तो किया था।
हम्म।
तो ज़्यादातर यही है कि लड़कियों को एजुकेशन के साथ साथ और भी फैसिलिटी दी जाए ताकि वो अपने पैरों पे खड़ी हों, किसी के आगे हाथ ना पसारना पड़े, ठीक है।
बिल्कुल।
तो चाहेंगे कि ज़्यादातर ये आए फैसिलिटी गांव में।
क्योंकि देखो उससे से वो अपना रोजगार भी चला सकती हैं, अपने घर का खर्च निकाल सकती हैं।
हाँ जी, रोज़गार भी चला सकती हैं। हाँ जी, काफ़ी कुछ कर सकती हैं, अपने पैरों पे खड़ी हो सकती हैं।
क्योंकि छोटा गांव है, लिंक रोड पे है, तो बाहर जाने की बजाय यहीं पर अपना व्यवसाय शुरू कर सकती है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो अच्छा, और सु- अ, नीलम जी एक बात बताइए, आप मिल मिल रही होंगी महिलाओं से, तो जब महिलाओं से मिल रहे हो तो मतलब अ, क्या क्या और समस्या सामने आ रही है महिलाओं की?
हाँ जी।
किसी ने बताया कि मेरी ये समस्या जैसे बीपीएल कार्ड हो गया है फिर कॉलोनी की समस्याएं होगी बहुत सारी समस्याएं
हाँ जी, कॉलोनी की समस्या है, जैसे बहुत सारे यहाँ पे गरीब परिवार हैं जिनके पास मतलब कि खाने के लिए भी काफ़ी वो करना पड़ रहा है, तो उनको चाहेंगे कि उनकी कॉलोनी निकले ताकि पक्के मकानों में बैठ सके वो भी।
बिल्कुल।
हाँ जी, बारिशों में बहुत बुरा हाल होता है। हाँ जी।
बहुत संघर्ष करना पड़ रहा है उनको।
हाँ जी, बहुत संघर्ष करना पड़ रहा है।
अच्छा तो नीलम जी एक बात बताइए जैसे आप डोर टू डोर जाके महिलाओं से माताओं से बहनों से सभी से मिल रहे हो तो कैसा रुझान देखने को मिल रहा है?
हाँ जी। रुझान तो अभी तक तो ठीक है। हाँ जी, आगे देखेंगे क्या होगा। कोशिश तो यही रहेगी कि सही रहे।
और चुनाव चिन्ह क्या है आपका?
चुनाव चिन्ह साइकिल।
साइकिल।
हाँ जी।
तो गांव वालों से क्या अपील करना चाहते हो?
गांव वालों से यही अपील करते हैं कि अपना वोट समझ कर सोच कर दें ताकि आगे जाके गांव का वो विकास कर सके हम हमें मौका दें करने का।
विकास कर सके बिल्कुल।
पता चले पहले वाले सरपंच थे वो काफ़ी कुछ अच्छा किया है तभी बोल रहे हैं उनके लिए।
हम्म हम्म।
तो अगर हम करेंगे तो हमारे लिए भी कोई बोलेगा। हाँ जी।
बिल्कुल बिल्कुल ये बात बिल्कुल ठीक कही नीलम ने।
हाँ जी।
तो
तो कोशिश यही रहेगी कि लड़कियों के लिए कर सके और बच्चों के लिए कर सके ज़्यादातर।
ज़्यादातर और गलियों की सफाई वगैरह भी।
हाँ जी। गलियों की सफाई वगैरह बहुत पीछे है गांव अभी। हाँ जी, बहुत पीछे गांव है अभी।
हाँ बिल्कुल बहुत पीछे है। कहीं ना कहीं मतलब और गांव के मुकाबले पिछड़ा हुआ है।
हाँ जी, बहुत पिछड़ा हुआ गांव है अभी तो ये।
तो देखिए नीलम जी से बात हुई है नीलम जी ने बहुत अच्छी बात बताई है कि मतलब लड़कियों के लिए जो पाँचवीं तक का स्कूल है उसको आगे बढ़ाया जाएगा और लड़कियों के लिए लिंक रोड है तो मतलब यहाँ पर व्हीकल की सुविधा नहीं है तो व्हीकल की सुविधा भी करवाई जाएगी। तो नीलम जी यही कहना चाहती हैं कि एक मौका ज़रूर दे।
हाँ जी, हाथ जोड़ के विनती है यही।
तो नीलम जी को एक मौका ज़रूर देखिए और देखें नीलम जी के विचार आपने सुने हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि नीलम जी के विचार कैसे लगे। छोटा गांव है कहीं ना कहीं पिछड़ा हुआ गांव है तो नीलम चाहती है कि उसको समाज सेवा का मौका मिले और समाज सेवा का जब मौका मिलेगा तो वो गाँव के लिए कुछ अलग से करना चाहती है।
हाँ जी।
तो उस तस्वीरों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फिर मिलेंगे। जय हिंद।